तो hello guys, welcome back to my channel. आज हम फिर से खेलने वाले internet cafe simulator. तो जैसे कि आपको पता ही होगा कि यहीं पास में मैंने एक कैफे ले रखा है, जिसमें भाई मैंने गेमिंग सेटअप से लेके pc सेटअप तक रखे हुए, ताकि भाई वहां से यार मेरे को पैसे वगैरह आ सके। और भाई मेरा कैफे वाला बिजनेस ना काफ़ी ज़्यादा बढ़िया चल रहा था। मतलब भाई यहाँ पर मुझे एक एक दिन में ना एक एक हज़ार डॉलर तक कमाई हो जाती थी। लेकिन भाई यार यहाँ पर मुझे कुछ काम पड़ गया था, जिसके चक्कर में भाई मुझे को टाउन से बाहर जाना पड़ गया था। फिर यार मेरे को अपने कैफे को बंद करना पड़ा था। लेकिन भाई अब मैं यहाँ पर आ गया हूँ भाई, और आज मैं खोलने वाला हूँ अपना कैफे। और भाई यहाँ पर मैं काफ़ी ज़्यादा नर्वस हूँ, क्योंकि भाई यहाँ पर यार मेरे को अपने कैफे को खोले बिना ना सात से आठ दिन हो चुके हैं। और भाई जहाँ तक मुझे लगता है ना मेरे कैफे में काफ़ी ज़्यादा कबाड़ वगैरह इकट्ठा हो गया होगा। साथ साथ भाई यार मेरे को ये भी डर है यार कि अब यार पुराने कस्टमर मेरे कैफे में आएंगे कि नहीं आएंगे, क्योंकि मेरे कैफे को बंद हुए ना कम से कम सप्ताह गुजर चुका है। तो क्या पता उनको लगे कि क्या cellzo का कैफे तो हमेशा बंद ही रहता है, तो वहाँ जाने की क्या ही लोड है। बाकी भाई यहाँ पर यार देखो हमारा एक दोस्त है भाई, जो कि यार यहाँ पर काफ़ी बढ़िया बढ़िया सामान बेचता है। तो मैं यहाँ पर उसे देख लेता हूँ कि आज उसने यहाँ पर क्या क्या रखा हुआ है। अरे भाई यहाँ पर तो उसने एसी भी रखा हुआ है आज, अगर हो सकता है तो भाई यहाँ से मैं एसी ले लूंगा। फिलहाल भाई अभी हम जाने वाले हैं अपने शॉप के अंदर और भाई देखने वाले यहाँ पर कितना ज़्यादा कचरा फैला हुआ है। जैसे कि आप देख रहे हो भैया यहाँ पर हर तरफ आपको भाई कचरा ही कचरा दिखेगा। अरे भाई यार इन सबको लगता है भाई यहाँ पर मुझे साफ करना पड़ेगा, और जहाँ तक मुझे लगता है भाई इन सबको साफ करने में ना काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाएगा। तो चलो भाई अपना यार काम फटाफट से शुरू करते हैं। उसके बाद भाई यहाँ पर हमको अपनी दुकान को भी खोलना पड़ेगा, तो फटाफट से भाई यहाँ पर हम सफाई शुरू कर देते हैं। लेकिन जहाँ तक मेरे को याद है यार, जब मैं यहाँ से जा रहा था अपने शॉप को बंद करके, मैं सारी साफ सफाई करके गया था, लेकिन पता नहीं भाई यहाँ पर कचरा कैसे आ गया। फिलहाल भाई यहाँ पर मुझको सबसे ज़्यादा खुशी पता किस बात की है कि भाई यहाँ पर मेरा ना कोई भी सामान चोरी नहीं हुआ है, क्योंकि भाई ये टाउन में ना चोरी काफ़ी ज़्यादा होती है। और मेरे को लगा था कि भाई यहाँ पर जब मैं आऊँगा ना तो मेरे पास कुछ भी नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर जो चोर है ना वो काफ़ी ज़्यादा शातिर है। हालांकि यार मैंने अपनी दुकान के बाहर एक बॉडीगार्ड को खड़ा रखा है, जो कि भाई हर वक्त पहरेदारी देता रहता है कि मेरी दुकान में कोई चोरी वगैरह ना करके ले जाए। पर कभी कभी क्या होता है कि यार हमारा जो पहरेदार है वो केयरलेस हो जाता है, और इसी का फायदा उठाते हैं यहाँ के चोर। यार वो हर वक्त भाई हर दुकान पर नजर रखते रहते हैं, और जब भी उनको मौका मिलता है भाई वो वहां से सामान चोरी करके भाग जाते हैं। तभी भाई मेरे को यहाँ पर काफी ज्यादा डर लग रहा था, क्योंकि भाई यहाँ के जो चोर है ना भाई वो दिन दिहाड़े तक आ जाते हैं भाई, आपको पता भी नहीं लगेगा कि कब वो आपकी दुकान में आए और भाई कब यहाँ से कुछ सामान चक्के ले गए। फिलहाल भाई यहाँ पर हमारी सफाई का काम खत्म हो चुका है, तो भाई यहाँ पर फटाफट से यार हम अपनी शॉप को ओपन कर लेते हैं। लेकिन भाई यहाँ पर मेरे को अभी भी डर लग रहा है कि यहाँ पर कस्टमर आएंगे कि नहीं आएंगे, क्योंकि अब मेरी शॉप ना काफ़ी टाइम से बंद थी। अब मुझे पता नहीं भाई यहाँ पर कस्टमर को याद है कि नहीं है कि हमारे पास एक कैफ़े भी है जो अब खुल चुका है। तो चलो कोई बात नहीं भाई, यहाँ पर हमने अपने कैफ़े को खोल दिया है। अब बस यहाँ पर हमको थोड़ा सा वेट करना है कस्टमरों का आने का। लेकिन भाई यहाँ पर आज हमें क्या क्या काम खत्म करना है मैं आपको पहले बता देता हूँ।
आज भाई हमें यार यहाँ पर गर्मी का कुछ करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर एक रूम पे काफ़ी ज़्यादा ठंडी है तो दूसरे रूम पे एकदम ही गर्मी है, तो इसको भाई यहाँ पर हमको बैलेंस करना पड़ेगा। साथ साथ भाई यहाँ पर कस्टमर भी काफ़ी ज़्यादा कंप्लेन करते हैं यार आपके यहाँ पर कैसा टेम्परेचर है, कहीं पर एकदम ही गर्मी है तो दूसरी तरफ एकदम ही ठंडी है, तो वो काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। बाकी भाई यहाँ पर हमारे कस्टमर आने शुरू हो गए और भाई सही में यार यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा कस्टमर आ रहे हैं। मैं आपको जरा दिखाता हूँ कि यहाँ पर एकदम से कितने ज़्यादा कस्टमर आ चुके हैं। तो देखो भाई यार हमारे यहाँ पर कितने ज़्यादा कस्टमर आ चुके हैं, मतलब अब यहाँ पर भीड़ लगनी शुरू हो गई है। मतलब भाई यहाँ पर ये वेट कर रहे थे यार मेरे कैफे खुलने का। जैसे कैफे खोला भाई कुछ ही टाइम पे यहाँ पर काफी ज्यादा कस्टमर आने शुरू हो गए। बाकी भाई यहाँ पर मुझे कस्टमर से याद आया कि ये कस्टमर यहाँ पर एक और एक कंप्लेन कर रहे थे कि भाई यार उन्हें गेम खेलने में तो यहाँ पर काफी ज्यादा मजा आता है, लेकिन गेम खेलते खेलते उन्हें कभी यार प्यास लगती है या कभी उन्हें भूख लगती है, तो यहाँ पर खाने पीने की कोई भी सुविधाएं वगैरह नहीं है। हालांकि यहाँ पर एक कस्टमर ने यह भी कमेंट करा था कि भाई इनके पास किचन तो काफी ज्यादा बड़ा है, लेकिन भाई यहाँ पर एक खाने की सर्विस इन्होंने बंद कर रखी है। फिलहाल भाई यहाँ पर हमारे एक कस्टमर को काफी ज्यादा भाई प्यास लग रही है, तो उन्होंने भाई यहाँ पर ऑर्डर करा है कोका कोला। तो भाई फटाफट से भाई यहाँ पर हम बैठते हैं अपने कंप्यूटर पे और भाई यहाँ पर हम अपने शेफ को भाई ऑर्डर देते हैं कि भाई वो यहाँ पर एक कोक की कैन को निकाल के रखे। तो फटाफट से भाई इसको यहाँ पर हम ऑर्डर देते हैं। अब भाई यहाँ पर हमने ऑर्डर दे दिया अपने शेफ को, तो भाई अब उसने यहाँ पर कोक के कैन को निकाल लिया होगा। तो अब हम फटाफट से उस कैन को पकड़ते और देते हैं अपने कस्टमरों को, ठीक है। हमें भाई ये काम फटाफट करना पड़ेगा कि कहीं हमारे कस्टमर यहाँ पर नाराज ना हो जाए। तो फटाफट जाते हैं हम अपने कस्टमर के पास। तो ये रहे वो कस्टमर जिनको भाई कोक चाहिए था, तो भाई यहाँ पर मैंने इनको कोक दे दिया और भाई यहाँ पर ये काफी ज्यादा खुश हो गए। साथ साथ भाई हमारे एक और एक कस्टमर को यहाँ पर पानी की बोतल चाहिए, तो फटाफट से बैठते यार हम अपने pc में और भाई अपने शेफ को ऑर्डर देते कि यार फटाफट से भाई एक पानी की बोतल निकाल के रखे। बाकी भाई अगर आप अभी तक मेरी वीडियो देख रहे हो तो मतलब आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है, तो यार वीडियो को फटाफट से लाइक कर दो यार। आपका एक एक लाइक मेरे लिए काफी ज्यादा मायने रखता है, ताकि ऐसे यार मजेदार मैं वीडियो आपके लिए लाता जाऊं। तो फटाफट से भाई इस वीडियो को आप यहाँ पर लाइक कर दो। बाकी भाई हमारे शेफ ने भाई यहाँ पर एनर्जी ड्रिंक निकाल के रखा हुआ है, तो फटाफट जाते हैं भाई हम अपने यार कस्टमर के पास। ओ नहीं भाई यहाँ पर कस्टमर जा चुके हैं, पर चलो कोई बात नहीं यार। मैं इसी चीज की बात कर रहा था कि यहाँ पर मुझे ना काफी ज्यादा फास्ट काम करना पड़ता है। अगर मैं यहाँ पर हल्का सा भी देर हुआ ना तो भाई यहाँ पर क्या होता है कस्टमर नाराज होकर चल जाते हैं। पर चलो कोई बात नहीं यार, आज हमें भाई इस प्रॉब्लम को यहाँ पर सोल्व करना पड़ेगा ताकि भाई यहाँ पर दोबारा से कोई भी कस्टमर नाराज होकर ना जा पाए। इसके लिए भाई यहाँ पर मुझे कुछ शॉपिंग वगैरह करनी पड़ेगी। यहाँ पर भाई मैं ऑर्डर करने वाला हूँ एक बढ़िया सा टेबल, ताकि भाई यहाँ पर मेरे पास जितना भी खाने पीने का सामान होगा ना वो सब भाई मैं उसी टेबल पे रखने वाला हूँ। बाकी भाई यहाँ पर मैं देखूंगा कि टेबल मैं यहाँ पर कौन सा लूँ, क्योंकि भाई यहाँ पर जितने भी टेबल है ना वो भाई ऐसे टेबल नहीं है कि आप उसको भाई इस काम के लिए यूज कर सकते हो। पर चलो कोई बात नहीं यार, हमको बस काम चलाओ के लिए टेबल चाहिए। तो फटाफट से भाई यहाँ पर हम यार ये वाला टेबल ले लेते हैं और ये वाला टेबल मैंने पहले भी ले रखा है, ये काफी बड़ा टेबल होता है। और भाई यहाँ पर मुझको यार काफी बड़ा टेबल चाहिए था ताकि भाई उसमें मैं ना अपने काफी ज्यादा जो है आइटम वगैरह रख सकूँ। तो फटाफट से भाई इसको हम यहाँ पर ऑर्डर कर देते हैं। अब जितना भाई उसको यहाँ पर ऑर्डर आने में टाइम लग रहा है इतना भाई यहाँ पर हमारे कुछ बिल वगैरह है तो भाई वो भी हमें यहाँ पर पे करने पड़ेंगे। हालांकि यहाँ पर कुछ खास बिल नहीं है क्योंकि जैसे कि आपको पता है यहाँ पर मैं काफी टाइम से नहीं आया हूँ, तो भाई यहाँ पर बिजली वगैरह तो कुछ यूज ही नहीं हुई थी, तो बिल भी कुछ खास यहाँ पर नहीं आया है।
फिलहाल भाई यहाँ पर हमारे ऑर्डर को आने में थोड़ा टाइम लगेगा, तो इससे बढ़िया भाई यहाँ पर मैं घूम के चेक कर लेता हूँ कि यहाँ पर किसी को खाने पीने का कुछ ऑर्डर तो नहीं करना, या फिर हमारे यहाँ पर कोई चोर वगैरह तो नहीं आया, क्योंकि भाई यहाँ पर चोरों का कोई भी ईमान नहीं है, वो यहाँ पर दिन दिहाड़े भी आ जाते हैं। बाकी भाई यहाँ पर इस बंदे को काफी ज्यादा प्यास लग रही है और भाई यहाँ पर इसने ऑर्डर करा है एक कोक की कैन। तो फटाफट से भाई हम जाते हैं अपने किचन की तरफ, लेकिन भाई यहाँ पर एक भी कैन नहीं है, तो इसका मतलब साफ साफ है कि भाई मेरे को यहाँ पर ऑर्डर देना पड़ेगा। तो फटाफट जाते हैं हम अपने pc में और भाई यहाँ पर हम एक कैन का ऑर्डर दे देते हैं। तो भाई यहाँ पर हमने एक कैन का ऑर्डर दे दिया है। अब हम फटाफट जाते हैं भाई कस्टमर के पास, लेकिन जहाँ तक मुझे लगता है भाई यहाँ पर मुझे काफ़ी ज़्यादा टाइम लग चुका है, कहीं भाई हमारे जो कस्टमर है वो नाराज़ ना हो गया हो। तो फटाफट से जाके देखते हैं कि वो नाराज़ हो गया है कि नहीं। अरे भाई यार वो नाराज़ हो गया, यहाँ से चला भी गया। तो गाइस इसी चीज़ की मैं यहाँ पर बात कर रहा था भाई, यहाँ पर हमारे जो कस्टमर है ना काफ़ी जल्दी भाई उठ के चले जाते हैं। अगर भाई उनको यहाँ पर खाने पीने का सामान ना मिले तो भाई ये यहाँ पर काफ़ी सीरियस प्रॉब्लम है जिसको भाई आज हमने सोल्व करना है। फिलहाल भाई यहाँ पर यार हमने जो ऑर्डर करा था टेबल का वो यहाँ पर आ चुका है। तो फटाफट से भाई इसको चक के हम यार अंदर कहीं सेट कर लेते हैं जिसके ऊपर भाई हम यार सामान वगैरह रख सकें। तो भाई मैं सोच रहा हूँ इस टेबल को मैं यहाँ पर फिट कर देता हूँ। तो फटाफट से भाई इस टेबल को मैं यहाँ पर फिट कर देता हूँ और इसके ऊपर भाई मैं एक दो सामान रख के देखता हूँ कि यार वो इस पर कैसे लगते हैं। तो गाइस फाइनली भाई यहाँ पर मैंने टेबल लगा दिया है, साथ साथ इसमें मैंने कुछ सामान रखने की कोशिश करी थी, लेकिन भाई आपको मैं सही से बताऊं इस टेबल की लुक ना मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आई है। इसकी लुक यार मेरे को काफी ज्यादा बेकार लगी। तो भाई यहाँ पर मैं सोच रहा हूँ क्यों ना भाई यहाँ पर मैं एक नया टेबल ले लूँ जिसकी लुक यार थोड़ी अच्छी हो। साथ साथ यार ये वाला जो टेबल मैंने लिया है ना इसकी लेंथ भी काफी ज्यादा है और ये काफी ज्यादा अजीब सा लग रहा है। तो भाई यहाँ पर मैं एक टेबल लेना चाहूंगा जिसकी लुक भी थोड़ी बहुत अच्छी हो और उसकी लंबाई भी कुछ ज्यादा ना हो। बाकी भाई यहाँ पर मैं एक और एक चीज सोच रहा हूँ कि यहाँ पर मुझे अपने स्टोर को थोड़ा और बड़ा कर लेना चाहिए, क्योंकि भाई यहाँ पर मैं अभी यार काफी ज्यादा सेटअप वगैरह करने वाला हूँ। तो भाई ये वाली यार जगह मेरे को छोटी पड़ जाएगी, तो भाई यहाँ पर मैं एक और एक जगह खरीद रहा हूँ, ठीक है। बाकी भाई यहाँ पर हमने नए टेबल का ऑर्डर दे दिया है। अब भाई जितना उसको यहाँ पर आने में टाइम लग रहा है उतना भाई यहाँ पर मैं आपको दिखाया था कि यहाँ पर हमने कौन सी जगह ली है। तो भाई ये वाली जगह हमने ले ली है। अब भाई हम इसके उस पार भी जा सकते हैं। तो भाई फटाफट से भाई यहाँ पर हम ये वाले सेटअप को हटा देते हैं ताकि यार मैं यहाँ पर आपको दिखा सकूं कि यार वो वाली जगह कैसी है। हालांकि यार वो वाली जगह कुछ ज्यादा बड़ी नहीं है, पर उसके जरिए भाई आप यहाँ पर जा सकते हो ऊपर की तरफ, और भाई ऊपर का एरिया भी ना काफी ज्यादा बड़ा है। तो फटाफट से भाई यार ये वाले सामान को हम यहाँ पर साइड पे रख देते हैं। तो भाई यहाँ पर मैं क्या सोच रहा हूँ कि यहाँ पर मैं अपना एक नया सेटअप करने वाला हूँ। हालांकि यार ये जगह कुछ ज्यादा बड़ी नहीं है, लेकिन भाई यहाँ पर हम एक दो सेटअप रख सकते हैं। तो भाई यहाँ पर मैं एक और एक सेटअप रखने वाला हूँ। फिर आप भाई यहाँ पर मैं आपको जाकर दिखाता हूँ कि यहाँ से भाई आप जा सकते हो ऊपर की तरफ। ऊपर भी यहाँ पर आपको एक फर्स्ट फ्लोर मिल जाएगा। हालांकि भाई यहाँ पर अभी तक मैंने फर्स्ट फ्लोर नहीं खरीदा है, नहीं तो भाई अगर मैं फर्स्ट फ्लोर खरीद लूंगा तो भाई यहाँ से आप ऊपर भी जा सकते हो। फिलहाल भाई हमारे यहाँ पर जितना भी फालतू का सेटअप था उनको भाई यहाँ पर हम सेट करते हैं। उसके बाद भाई यहाँ पर हम वेट करने वाले हैं कि हमारा भाई यहाँ पर जो टेबल था वो कब तक आ जाएगा। तो गाइस फाइनली भाई यहाँ पर हमने जो पुराना सेटअप था उसको यहाँ पर शिफ्ट कर लिया है और भाई ये काफी ज्यादा बढ़िया लग रहा है। फिलहाल भाई यार यहाँ पर हमारा जो टेबल था वो भी यहाँ पर आ चुका है और उसको भाई यहाँ पर मैंने सेट कर लिया है। हालांकि यार इसके ऊपर काफी ज्यादा ऑप्शन वगैरह दिखा रहे हैं, लेकिन भाई हमें यहाँ पर इसको इग्नोर करना पड़ेगा। तो भाई फटाफट से यार इसके ऊपर भाई हम यार कुछ खाने पीने का सामान रख देते हैं और उसके बाद देखते हैं भाई यहाँ पर हमारा जो टेबल है कैसा लगता है, ठीक है।
तो गाइस फाइनली भाई यहाँ पर हमने अपने टेबल पे सामान रख दिया है। हालांकि अब मुझे पता है कि यार टेबल काफ़ी ज़्यादा बेकार लग रहा है, पर इससे हमारा काम बन जाएगा। फिलहाल भाई यहाँ पर मैं काफ़ी ज़्यादा लेट हो चुका हूँ। और भाई यहाँ पर वक्त हो गया भाई अपने यार यहाँ पर कैफ़े को बंद करने का। तो फटाफट से भाई यहाँ पर हमारी जितनी भी लाइट जल रही ना उनको भाई यहाँ पर हम बंद कर देते हैं, ताकि भाई यार हमारा यहाँ फालतू का यहाँ पर बिजली ना खर्च हो। तो फटाफट से भाई यहाँ पर जितने भी स्विच है, मेरे ख्याल से इस रूम में कोई स्विच वगैरह नहीं है। हाँ इस रूम में कोई भी स्विच वगैरह नहीं है यार यहाँ पर। तो भाई हमने इसको बंद कर दिया है। बाकी भाई यहाँ पर आप जरा मेरी इनकम देखो एक दिन की कितनी है। मतलब भाई जब यहाँ पर मैं सुबह सुबह आया था तब मेरे पास खाली चार हज़ार डॉलर थे, लेकिन भाई रात होते होते मेरे पास इक्कीस हज़ार डॉलर है, जो कि काफ़ी ज़्यादा है, मतलब काफ़ी से भी काफ़ी ज़्यादा है। इसका मतलब भाई आज जो मेरी यहाँ पर जो प्रॉफिट हुआ है मेरे को सत्रह हज़ार डॉलर का है, जो कि भाई यार काबिले तारीफ है। पहले ही दिन भाई मेरी इतनी बढ़िया सेल हो गई है। तो भाई यार आप आप ही लगा लो, जब भाई इसको मैं थोड़ा और बड़ा करूंगा ना तो भाई यहाँ पर मेरी एक दिन में कितनी सेल होगी। मेरे को तो कभी कभी लगता है कि यार मेरी एक दिन की सेल कहीं एक लाख डॉलर ना हो, और भाई अगर एक लाख डॉलर होगी ना तो भाई यार मेरे को काफ़ी ज़्यादा मजा आएगा। फिलहाल भाई हमारे यहाँ पर जितनी भी लाइटें जल रही थी फालतू की वो सब हमने यहाँ पर बंद कर ली है, और अब यहाँ पर वक्त आ चुका है यार अपने कैफे को बंद करने का। तो फटाफट से भाई हम अपने कैफे को बंद कर लेते हैं। अरे नहीं यार यहाँ पर तो मैं भूल गया कि यहाँ पर क्लोज करना है इसको। ठीक है भाई यहाँ पर मैंने इसको क्लोज कर लिया है, लेकिन भाई बाहर यार एक चोर घूम रहा है जिसको भाई मेरे को मारना काफी ज्यादा जरूरी है। तो ये रहा वो चोर भाई जिसको मैंने यहाँ पर मार दिया है। अब ये यहाँ पर दोबारा आने की गुस्ताखी नहीं करेगा। तो फटाफट से भाई यार हम अपने कैफे को बंद कर लेते हैं और अपने भाई बॉडीगार्ड को समझा देते हैं कि भाई यहाँ पर बिल्कुल भी केयरलेस ना हो, क्योंकि भाई यहाँ पर ना लाखों का सामान पड़ा है, और अगर भाई यहाँ पर मेरा कोई भी सामान इधर उधर हुआ ना तो भाई इसकी तो मैं यहाँ पर रेल बना दूंगा। बाकी भाई यहाँ पर एक और एक चोर दोबारा से आ रहा है, तो भाई मेरे को इसको भी मारना पड़ेगा। मैं यहाँ पर रुक के देख रहा हूँ कि वो यहाँ पर क्या करता है, क्या बॉडीगार्ड उसको अंदर आने देता है या नहीं देता। मेरे ख्याल से भाई यहाँ पर चोर तो यहीं रुक गया है, पर भाई आगे का काम मैं करूंगा। यहाँ पर मैं चकता हूँ अपना बेसबॉल बैट और भाई इसको भाई यहाँ पर मैं एक देता हूँ। ठीक है भाई चलो भाई इसको मैंने यहाँ पर मार दिया है। अब ये भी यहाँ पर आने की दोबारा गुस्ताखी नहीं करेगा। और मेरे ख्याल से यार आज के लिए इतना काफी होगा। तो यार अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक जरूर कर देना, कमेंट कर देना, शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ। और जो मेरी वीडियो को पहली बार ही देख रहे हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना मत भूलना। मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।